हेलो एवरिवान आज मैं इस डिजाइन का फुल टुटोरियल आपके लेके आई हूँ यह एक रिक्वेस्टेड वीडियो है जिनके लिए मैं आप सबके लिए यह वीडियो लेके आ रही हूँ तो स्टार्ट करते हैं पहले तो आप हम फंदे ले लेंगे यह बुनाई तीन-तीन फंदों की है तो तीन गुना करके आप जितनी लंबी बुनाई बनाना चाहते हैं उसे सापसे यह फंदे ले लेंगे और फिर एक्स्ट्रा के साइड के दो-दो फंदे ले लेंगे तो मैंने इसमें 20 फंदे लिये हैं और मैं चार फंदे एक्स्ट्रा लोंगी दो साइड के और दो-दो फंदे साइड साइड के लेंगे तो अब यहां से हम सीधा मुल लेंगे सीधी सिलाई पूरी निकाल देंगे हम इस तरीके से इस बुनाई को आप या तो कार्डिगन में यूज कर सकते हैं जैंस का भी स्वेटर बना सकते हैं और बेवी फ्रॉग, बेवी, बॉइ और गर्ल के दोनों के लिए स्वेटर आप बुन सकते हैं ये दोनों में सभी में अच्छा लगता है यह बहुत ही अच्छी बुनाई है यह तो इस तरेके से मैंने यह पहली लाइन निकाल दी है तो यह सीधी सीधी लाइन निकाल लिया है इस तरेके से ठीक है अब इसको पलट लेंगे अब हम उल्टे तरगे से हम निकालेंगे इसकी लाइन पूरी पहले हम फंदा उल्टा लेंगे दूसरा दो फिर तीसरा फंदा तीन फंदे हम उल्टे ले लेंगे अब फंदा आगे करके हम सीधा फंदा बुनेंगे फिर उल्टा करके एक फंदा फिर सीधा करके एक फंदा तो मतलब यह है एक आगे एक पीछे करके हम उल्टा सीधा करके हम बुनेंगे देखे एक आगे एक पीछे मतलब एक सीधा फंदा एक उल्टा फंदा इस तरह के से बनाई कर देता हैं बहुत ही आसान तरिके से टार्व कि यह पूरी निकालेंगे हम अनृ उल्पी रोखे निकालेंगे लिए एक पीछे वाले वाली सुम्ड़ सच up नैसे आधसे बहूं कर देते हैं बहुत ही आसान तशाहि waं से टारिण लसी गॉंज हम बनाईगे यह लास्ट के हमने तीन फंदे उल्टे बुन लिये हैं चाहे तो आप इसको सीधा-सीधा या उल्टा-उल्टा ही बुन सकते हैं मैंने इसको एक तरब के साइट में सीधा ही लिया है अब हम सीधा बुनेंगे यहां पर हमारे चार सीधे फंदे आरहे हैं वो हमारे डिजाइन में ही कवर हो जाएंगे तो एक फंदा हमने उल्टा फिर सीधा फिर उल्टा जिससे हम बॉर्डर के बनाते हैं उस हिसथा Si बनाएंगे हम एक उल्टा एक सीधा तो ये दो लाइन हमारी कम्प्लीट हो जाएंगी तो ये हमारा सीधे तरफ का चल रहा है इस तरीके से हम ये पूरी रो कम्प्लीट कर देंगे ये हमने कम्प्लीट कर दिया है ये लास्ट के तीन फंदे हमने सीधे लेने है इस तरीके से देखिए जैसे बॉर्डर बनाते हैं उसी तरह कैसे हम बनाएंगे अब हम उल्टी तरफ से स्टार्ट करेंगे अपनी बुनाई तो हमने ये तीन फंदे हमें उल्टे लेने है अब ये फंदा जो हमारा सीधा दिख रहा है इसको हम सीधा ही हिबन लेंगे अब यहां से देखिए ध्यान से कि हम मैं आगे बुनाई कैसे स्टार्ट करती हूँ तो फंदा हमारा पीछे ही रहेगा उल्टे तरिके से हम लिंगे जैसे हम फंदे बढ़ाते हैं उसी ही तरह से हमें बढ़ाने हैं इनको फंदे को तो हमने एक सीधा लिया फिर उल्टा लिया तो हमने तीन फंदे बुन लिये तो जो हमारा एक फंदा बढ़ा हुआ था उसको हम इन तीन फंदों के उपर से पूरा निकाल देंगे इस तरह के से ध्यान से कोई फंदा दूबे ना यह देखिए अब हम इसको सीधा बुनेंगे एक फंदा फिर उसी तरीके से जैसे हम फंदा बढ़ाते हैं उल्टे तरीके से ऐसे हम इस फंदे को बनाएंगे एक एक्स्ट्रा फंदा हो गया अब सीधा बुनेंगे फिर एक उल्टा फंदा बुनेंगे और जो एक्स्रा फंदा है जो बड़ा हुआ उसको हम इन तीनों फंदे के उपर से निकाल देंगे फिर सीधा फंदा बुनेंगे फिर बढ़ाएंगे हम उल्टे तरीके से फिर सीधा फंदा फिर एक उल्टा फंदा बुनेंगे और बड़े वे फंदे को हम इन तीनों फंदों के उपर से निकाल देंगे इस तरीके से फिर सीधा फंदा बुनेंगे उल्टे फंदा बुनके हम बढ़ाएंगे फिर सीधा फंदा बुनेंगे फिर उल्टा फंदा बुनके बड़े वे फंदे को हम तीनों फंदे के ऊपर से निकाल देंगे सीधा फंदा बुनेंगे अब यहां पर हमारे लास्ट के रह गए हैं तो हमारी बुनाई आगे नहीं बनेगी तो हम इसको सबको विटा ही बुन लेंगे यह देखे इस तरह के से दिखेगा यह चाहे तो आप साइट के फंदे ना छोड़ें पूरी बुनाई निकाल लें उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अब हमने सीधा लेना है ये अब जहां उल्टा है वहां हमें उल्टा लेना है जहां सीधा फंदा लिया है वहां सीधा फंदा जिस दर से हमने बॉर्डर बनाना है उसी तरह किसे ये हमारा सीधा फंदा रहेगा फिर उल्टा फिर सीधा फिर उल्टा बस आगे का फंदा दियान रखना है जो सीधा फंदा लिया है वो से सीधा ही लेना है और जो उल्टा फंदा लिया है उसे उल्टा ही फंदा लेना है इस तरह कैसे हम इस पूरी ड्रो को निकाल देंगे तो यह इससे हमाई पुरी design की एक line पुरी complete हो जाएघी कहने के वाली बात है कि यह design दो रोम में complete होती है और यह पीछे से start हो गी इस टरीके से हम यह 3 फंदे सीधे ले लेंगे देखे इस तरीके से यह बनना स्टार्ट हो गई है हमारी जैसे जैसे हम आगे बनाई बनाते रहेंगे यह और क्लियर होता रहेगा तो हम उल्टी तरफ से आगे हैं तो हमें यह उल्टे फंदे निकाल 3 घंश हमारे उल्टे रहेंगे छाहि देंगे फिर उल्टा हमें बीच से डिजाइन लीनी है अब हम इसको फंदे को एक्स्ट्रा फंदे को हम तीने फंदे से उपर निकाल देंगे थुड़ा लूज लें ताकि उसको निकालने में आसानी हो सीधा फंदा फिर हम इसको उल्टे तरके से बढ़ाएंगे फंदे को इस तरीके से फिर सीधा लेंगे फिर उल्टा और एक्स्ट्रा फंदे को हम इसको उपर से निकाल देंगे इस तरीके से ऐसी हम ये आगे बनाते रहेंगे मैं अपने चैनल पर डेली एक वीडियो बुनाई की डिजाइन की अप्लोड करती हूँ जो सुबह मॉर्निंग में 6 बजे अप्लोड हो जाती है तो आपको उसमें से कोई भी डिजाइन आपको फुल टुटोरिल जिसका चाहिए तो आप कमेंट जरू कीजेगा और मुझे बताई करकी आपको ये बुनाईया कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्क्राइब करना ना भूलिएगा तो मैं ऐसे इस पूरे रोग को निकाल दूँगी उपर ये फंदा उठाके तीनों फंदे के उपर से निकाल देंगे फिर सीधा फंदा फंदे को हम उटेतरी से बढ़ाएंगे फिर उल्टा और इसको हम एक्स्ट्रा फंदे को हम उपर से निकाल देंगे अब हम तीनों फंदे को उल्टा पुन लेंगे ये देखे बीच में ही लिया है हमने जहां से स्टार्ट करते हैं वहां पर आपको थोड़ा ध्यान देना होगा कि आप कहां से स्टार्ट कर रहे हैं आप अपनी बुनाई तो हमें बीच में से लेनी है देखे ये हमने बीच में से लिया है तो आपको एक आगे पीछे फंदा करना होगा जैसे मैंने किया है ध्यान से देखेंगे आप वीडियो तो हमने इसको अब सीधा तरीके से बुन लेंगे तो हमने यहाँ पर तीन हमारे सीधे फंदे तो हैं अब हमारा यह जो फंदा है वो हमारा सीधा है तो हम सीधा बुनेंगे से अब यहाँ से सीधा फिर उल्टा फिर सीधा फिर उल्टा इस तरीके से पूरी रोह हम कम्प्लीट कर देंगे अपनी इस तरीके से इसको हम बुन लेंगे बहुत ही आसान पैटर्न है अगर एक बार आप इसको समझ लेंगे तो आप इसको फिर गलती कभी नहीं होगी इसमें बनाने में बहुत ही सिंपल है उल्टा सीधा ही बनाना है इसको बाध्ज़ां से start करना है वहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कौन सा फंढ़ आप बनाने start कर रहे है starting में अब हम सीधा ले रहेंगे से अब ही सारे फंदिये हमारे सीधे ही जाएंगे तो देखे इस से बनाई ये हमारी start हो गई है देखे अब ये उबह रही है design इसको तीन चार लाइन बनाएंगे न तो यह और ख्लियर दिखाई देगी तो थोड़ा और इसको एक दू लाइन और गमपीट करते हैं इसको तो हमने उल्टा ले लिया अब हम यहां पर तीन उल्टे लेंगे अब यहां सीधा दिख रहा है इसको सीधा लेंगे अब हम यहां पर उल्टे तरिके से फंदे को बढ़ाएंगे और फिर सीधा लेंगे अब उल्टा लेके एक्स्टा फंदे को तीन फंदे के उपर से निकाल देंगे इसके से फिर सीधा उल्टे में हम बढ़ाएंगे देखे उल्टे में हम बढ़ाएंगे थोड़ा दिमाग दोदर चला जाता ना तो ध्यान नहीं रहता फिर सीधा फिर उल्टा इसको हम फंदे को निकाल देंगे फिर सीधा इसको बढ़ा लेंगे फिर सीधा उल्टा फंदे को उपर से निकाल देंगे इवा जो बुनाई करने लगोने तो बहुत अच्छा लगता है मुझे तो बहुत ही रिलैक्स फिल करती हूं मैं तो जब बुनाई करती हूं तो बहुत ही रिलैक्सिंग है बुनाई करना क्रोशे चलाना मुझे तो बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए कैसे हमने यह ले लिया सीधा कर लिया अब हम यह सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे अब हमारा सीधा पल्ला आगया है अब हम इसको देखे सीधा बुनेंगे जो फंदा हमारा सीधा है उसको हम सीधा ही बुनेंगे और जो उल्टा है उसको हम उल्टा बुनेंगे यह सीधा बुनेंगे उल्टा फिर सीधा इस तरह के से पुरी रो निकाल देंगे हम इस तरह के से इसे निकाल देंगे इसे निकाल देंगे अब सीधे फंदे निकाल देंगे इस तरह के से देखे आप यह उबर के आ रही है डिजाइन इसी तरह के से हम आगे भी इस डिजाइन को बना लेंगे साइट में आप फंदे नहीं छोड़ें तो कोई प्रावल्म नहीं है आप बना सकते हैं जैसे मैंने यह रैड वाले में नहीं छोड़ा था मैंने इस में छोड़ा है तो जैसे भी आपको सही लगे आप उसे साब से बनाएगा देखे रैड डार्क लर है और मैंने लाइक लर में बनाया है मैं चैनल पर कई वीडियो डालती रहती हूँ जैसे क्रोश्या की और बनाईयों की तो आपको जो भी टुटोरिल फुल टुटोरिल जिसके उपर चाहिए आप कमेंट करके आप मुझे बताइए तो मैं उसके उपर फुल टुटोरिल जरूर लेके आऊँगी थे प्रवाचि वाचिए जिसके उपर चाहिए